आरोग्य जागरूती आरोग्य जागरूती में आज हम जानेंगे एपलिपसी के बारे में याने मिर्गी, आपसमार, जटका, फीट्स, दोरे पढ़ना ये सारी बीमारियां एक ही है इसे वेद की ये भाशा में एपलिपसी कहा जाता है दोस्तो हम कई बार देखते हैं कि किसी को एपलिपसी याने मिर्गी का दोरा पढ़ता है और वो इनसान जमिन पर घिर जाता है तो तुरंत कोई देशी तोटका शुरू कर देता है जैसे उसे चपल सुंगाना लोहा मूं में डालना या प्यास फोड कर सुंगाना क्या ये सही है ऐसा करने से मरीज को होश आ जाता है या ये सारी बाते गलत है तो सही तरीका क्या है किस कारण ये मिर्गी वाली दिमागी बिमारी इंसानों को होती है और इसका सही इलाज क्या है ये हम आज के इस भाग में जानेंगे डॉक्टर पांडूरंग वट्टमवार जी से जो कंसल्टन इंटर्वेशनल नियूरोलोजिस्ट है और औरंगाबाद के उरियान सीटी केर सुपर स्पेशालिटी के वो डिरेक्टर है साथ ही मिलेंगे उनके सहीोगी डॉक्टर राहुल वहटूले जी से जो कंसल्टन नियूरोलोजिस्ट है ये एक एक कर हमें बताएंगे मिर्गी के इलाज के बारे में ये दवाईयों से ठीक होती है या इसका ओपरेशन करना ज़रूरी है आज हमारा विशे है एपिलेपसी यानि मिर्गी ये विशे बहुत गंबीर है और बहुत छोटा भी लगता है लेकिन इसके बारे में हम डिटेल्स में जानकारी देंगे डॉक्टर पंडरंग वट्टामार सर और डॉक्टर वाटूले सर अभी लोगों में गयर समझ जो है कि मिर्गी किसे कहते है और एपिलिप्सी क्या है एपिलिप्सी वर्ड बहुत कम लोगों ने सुना है लेकिन मिर्गी जटके आना इसके बारे में हमें पुरी जानकारी डॉक्टर वट्टामार सर देंगे ये एपिलिप्सी जो बिमारी है ये ब्रेन से रिलेटेड बिमारी है ब्रेन में अपने शरीर का पुरा जो कंट्रोल रहता है ब्रेन के अंदर रहता है जब यह electrical activity ब्रेन के अंदर बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाती है तो ब्रेन के अंदर sparking होती है और यह बढ़ने के बाद patient को मिर्गी का जटका सकता है तो यह आप कोई भी वर्ड यूज़ कर लीजे उसको चाहे बोलिये मिर्गी, अपस्मार, जटका, फेट्स, एपलिपसी बिमारी एकी है बिमारी ब्रेन के रिलेटेड है यह बिमारी ब्रेन के अंदर से आती है यह जो बिमारी है इसके वो काफी अलग-अलग types रहते हैं हम ज जवालों के जवाब हमको मिलना ज़रूरी रहते है नमबर एक यह मिर्गी है, एपलिपसी है, अपस्मार है या जटका है जो भी है वो मिर्गी है या उसके जैसे दिखने वाला कुछ और जटका है पहले वो डिफ्रेंशेट करना पड़ता है दूसरी बात उसका कारण क्या और यह कितने सालों से है कैसा है हम सारे सवालों की जवाब? पेशेन और रर्लेटेव से पूछते है एक बार यह दो सवालों की जवाब हमको मिल गए तो हम उसको अच्छे से ट्रीटमेंट दे सकते है उसका कुंसा दवाई देना जरूरी है कुंसा कुन सा ड्रग है जो उस टाइब के मिरगी को काम करेगा वो कितने डोस में देना चाहिए अगर एक गुली से कमने हो रहा है तो दो या तीन गुली देना है तो कुन सा कॉंबिनेशन रहना चाहिए और कितने साल तक देना चाहिए यह सारे सवालों के जवाब है वो दो सवालो जो बाद में भी हो सकती है, इसके वज़ा बहुत सारी होती है, जिसे कभी-कभी यह एक्सिडेंट्स के बाद हो सकता है, जिनको ब्रेन में इंजूरी हुआ है, ऐसे लोगों को ब्रेंग पहुता है, कुछ लोगों को जैसे शुगर की बि मारी है या ब्रेन में कलॉट है जिसको हम स्ट्रोक बोलते है यह परड लिंस बोलते है उन लोगों को भी फिट्स आने का बीमारी हो सकता है美國 की का बिमारी double Prozent double tip by अफ इन एक लोड़ापे में ज्यादा कॉमन रहता है लेकिन यह जो समझ है लोगों में कि अगर मेरिगी का बीमारी है तो बच्पन से रहना चाहिए है अभी तो कुछ नहीं आया अभी कैसे आ गया यह सवाल पूछते हैं लोग हम से जब किसी हम पेशन को देखते हैं जब पहले बार मेर मेरे तो कुछ नहीं था बच्पन से तो कुछ नहीं था तो मेरा कहना यही है कि यह मेरिगे का बीमारी कौनसे भी उमर को किसी को भी स्टार्ट हो सकता है किसी को भी हो सकता है यह बच्पन से ही रहना है यह ज़रूरी नहीं है इसके क्या लक्षन होते है जब हम देखते हैं इपिलिप्सी के पेशन्ट्स, हम अगर 100 पेशन्ट देखते हैं, तब 100 में से 1 या 2 ही पेशन्ट रहते हैं, जिनमें अनोवशिकता यह भाग रहता है, तो इसका मतलब है कि यह अनोवशिक बीमारी हो सकती है, तेकिन यह काफी कम परसेंटेज में होती है, जैसे मैंने स्टार तो मेरा जो बात करने का सेंटर है, वहाँ पर electrical activity बढ़ गई है, वैसे ही ब्रेड के कौन से हिस्से में यह electrical activity abnormally बढ़ जाती है, जो असाधरन बढ़ जाती है, तो वो हिस्से को ब्रेड का activation हो जाता है और वो हिस्सा वो epilepsy के लक्षन देना चालू करता है, किसी patient को चेहरा हो जाना, एक हाथ और एक पर तेड़ा होना, किसी patient को टाइड पोशेरिंग हो जाना, या फिर किसी को जटके आना, यह जाना, किसी को मेरीगी का symptoms इतना कम होता है, कि जैसे आखे फड़ फड़ाना, आखे मिचिना, इतना ही उसके लक्षन होता है, किसी को patient आचानक गिर जाता है, लक्षनों में मैं एक कहना चाहता हूं कि काफी patients और relative बोलते है, कि patient unconscious हो गया था, लेकिन मुँ में face नहीं आया था, तो यह भी समझ है, कि अगर मुँ में face आता है, तो ही मिरगी, अगर मुँ में face नहीं आता है, तो मिरगी नहीं, यह ऐसा बिलकुल नहीं है, तो मिरगी का, ब्रेन के कुन से हिस्से में, electrical activity बहुत जादा होता है, उसके उपर, उसके लक्षन डिपेंड रहते है, और कुछ-कुछ मिरगी के attack इतन माइन्यूट लक्षन भी हो सकते हैं अभी काफी हमारे दर्शो का एक सवाल था कि यह जैसा जादू टोना करते है ऐसा कोई भाग होता है और इसमें जिन्दगे बार इसका इलाज नहीं होता है इसका इलाज किस तरीके से किया था कितने टाइम में अच्छा हो सकता है पेशन्स इसके इलाज के बहुत सारे तरीके होते है यह किस टाइप का फिट्स का बीमारी है इस पे डिपेंड करता है बहुत बार अगर यह अनुवानशिक होगा तो इसको तोड़ा सा अलग ट्रीटमेंट होता है किस वज़ा से हुआ है इस पे इसका ट्रीटमेंट डिपेंड करता है ट्रीटमेंट में सिर्फ मेडिसिन होता है टैबलेट्स होती है जो लेना पड़ती है रेगुलर बेसिस पे ये लोगों का जो कहना होता है कि ये treatment lifelong लेना पड़ती है या इसके कुछ side effect होते है ये इस तरह से नहीं होता है ये वज़ा पर depend करता है कुछ वज़ा ऐसी होती है कि जिनकी treatment बहुत short duration के लिए देना पड़ती है कुछ सालों के बाद वो tablets पूरी तरीके से भाम बंद कर सकते ह और कुछ वज़ा ऐसी रहती है जिसके लिए काफी long duration के लिए उसका treatment continue करना पड़ता है आपने अभी तो काफी epilepsy के patient किये है आप कौन वो है तो अभी हमारे दर्शकों की बताईए कि आप जैसा भी कुछ symptoms आते है इसमें आप इन्हें क्या tips देना चाहिए इपलिपसी के patients का सबसे पहले तो diagnosis proper होना बहुत ज़रूरी है और diagnosis करने के लिए सबसे important जो रहता है patient और relative उनके तरफ से जो हम जानकारी लेते हैं हम जो बोलते clinical history medical language में वो बहुत बहुत ज़रूरी है patient के जो जटके आते हैं जो patient ओपड़ी में आता है जटके तो ना मैने देखे हुए रहते हैं ना patient समझ सकता है तो patient आपके जटके उनको जटके आते हैं वो describe नहीं कर पाते हैं जो जटके describe वही आदमी कर सकता है जिसने वो जटके देखे हो और काफी बार क्या होता है relatives जट पेर कैसे है, आखी कैसी है, वो कितने देर तक था, कैसे स्टार्ट हुआ, कैसे एंड हुआ, एंड के बाद क्या हुआ, यह सारे चीजे हमको डिस्क्रिप्शन डिटेल में अगर मिलता है, तो काफी बार सारे जो इन्वेस्टेक्शन रहते हैं, डाइगनोसिस के लिए करने की ज़रूत नहीं है, लेकिन वो कनफर्म करने के लिए करने पड़ते हैं, तो जब भी ऐसे पेशन आते हैं, तो सबसे इंपोर्टन रहता है क्लिनिकल हिस्ट्री, उसमें 90% डाइगनोसिस उसी में हो जाता उसके बाद आता है Yamarai, जब हम करते हैं, तो Yamarai एक अच्छे क्वालिटी का होना बहुत ज़रूरी है, अब देखो, अब कैमेरा में शुटिंग चल रही है, आप कैमेरा के तज्ञे हैं, आपको कैमेरा के बहुत जानकारी है, आपको भी बता है कि जब पुराने मोबाइल तो कैमेरा था, तो कैमेरा का पावर जो रहता था, तीन मेगापेक्सेल, चार मेपेक्सेल रहता था, अभी तो बहुत तरक्की हो गई है, टेकनोलोजी बढ़ गई है, तो कितने सुपब कैमेरे आ रहे हैं मोबाइल में, वैसे ही, मेडिकल टेकनोलोजी भी बढ़ रही है, उसमें MRI भी कॉलिटी बहुत अच्छे से कॉलिटी के आ रहे है अभी 3 Tesla जो सबसे advanced MRI machine उपलब्द है इवन आउरंगाबाद में भी है वो 3 Tesla MRI पे हमको मिरगी का जो कारण है वो मिलने के चांस से ज़्यादा होते है अभी 3 के बाद 7 Tesla भी इंडिया में आया है वो एम्स में है दिल्ली में लेकिन वो सिप रिसर्च परपस के लिए यूज करने है तो रूटीन क्लिनिकल परपस के लिए अगर वो 7 Tesla आता है तो और जानकारी मिलजेगी यह हो गया MRI दुसरे बात दुसरी चीज रहती है जिसे eiftig बोले तो जैसे आपना हर्ट का ECG निकालते है जो हाट का electrical activity देखते है वैसे ही ब्रेयन का ال ć bak grateful activity देखने के लिए कर तो हम करते है तो ना चाहिए जिसे हम अगर जानकारी नहीं मिलती है तो हम आगले स्टेप को जाते हैं उसमें वीडियो एजी बोलते हैं तो जो वीडियो एजी है यह इसमें पेशन को एडमिट करना पड़ता है एडमिट करके हम धीरे धीरे पेशेंट्स की दवाईया कम करते हैं ताकि पेशेंट को जहटका है इसमें वीडियो रेकरडिंग और EG रेकरडिंग जैसे आप देख रहे हैं यह पर यह EG रेकरडिंग और वीडियो रेकरडिंग गन्तिन्योज चलती रहती है यह 24 आवर्स 48 आवर्स, 36 आवर्स जितना भी ज़रूरत है या फिर जटका आने तक हम रेकॉर्डिंग चालो रखते हैं, हम जटके रेकॉर्ड करते हैं, एक तो वीडियो रेकॉर्डिंग से हमको ये समझ में आता है कि जटके के लक्षन क्या है, मिर्गी के लक्षन क्या है, और एजी के रेकॉर्डिंग के वज़े से हमको ये समझ में आता है कि ब्रेन का ऐसा कोन सा हिस्सा है जहां से ये मिरगी के अटा apple है निकल रहे है जो उसका उगम बिंदु है हम ढूंढ सकते हैं अगर एक bार ये सारी जानकारी मिल गई तो जैसे मैंने बताया कॉन सा दवाई देना चाहिए कॉन सा ड्रक देना चाहिए कुन सा combination देना चाहिए, कुन सा dose देना चाहिए और कितने साल तक देना चाहिए, यह हमको जानकारी मिलती है अगर यह सही दवाई, सही dose, सही combination में सही diagnosis होने के बाद अगर मिलती है 100 में से 70 टक्का पेशेंट मिर्गी पूरी तरह से control हो सकती है लेकिन उन्होंने regular दवाई लेना ज़रूरी है 30 टक्का लोग ऐसे रहते हैं, जिन में सब कुछ सही है diagnosis सही है, गोली सही है, उसका dose सही है, continue ले रहे है फिर भी जटके आते हैं, ऐसे पेशेंट में अगर हमको उगम बिंदू मिलता है तो वो उगम बिंदू हम operation करके निकाल सकते हैं, जो focus बोलते हैं, एक्तल onset zone बोलते हैं, वो operation करके निकालते हैं इसको बोलते हैं epilepsy surgery, यह सब most advanced surgical technique है, जिनको दवाईयों के बावजूद मिरगी के attack control नहीं हो रहे है जिसको हम हमारी language में medically, refractory, epilepsy बोलते हैं, ऐसे patients को यह surgery का बहुत फाइदा होता है जो surgery करते हैं, जो सबसे common जो surgery है, अपना यहाँ पे जो temporal lobe रहता है anterior temporal lobectomy और जो hippocampus है, उसको निकालते हैं यह सबसे पूरे दुनिया में सबसे common surgery है और अगर वो surgery करते हैं, पेशेंट्स में लगबग 80-25 टक का patient में फाइदा होता है लगबग 70 टक का patient में मिरगे के जटके पूरी तरह से कम हो जाते हैं, बंद हो जाते हैं लगबग 40-25 टक के patient में यह गूलिया भी हम देरे-देरे बंद कर सके रहे हैं तो यह advanced technology है दर्शकों का एक सवाल है, जब patient को जटके आते हैं, उस्टे में patient नीचे गिर जाता है, कहां पर मार लगता है, पता नहीं चलता है तो ऐसे टेम में प्रतम उपचार क्या करना चाहिए, जैसा भी लोगा आगे जबस्ती मूँ खूल के पानी पिलाते हैं, कोई नाग दबाते हैं, यह चीज करना चाहिए, कितना घातक हो सकती है जब भी आपके सामने आपके आसपास किसी को फिट साता है, patient जब नीचे गिर जाता है, तो general belief यह है कि कुछ लोग उनके मुँ में चपल दे देते हैं, या कुछ लोखन रख देते हैं, जिससे कि वो जबान कटना जाए, ऐसा उनका धारना होती है, या कांदा सुगा देते यह सारी गलत चीजे होती है, इससे कुछ फायदा होता नहीं है, patient को, अगर आपके सामने कभी ऐसा होता है, तो patient को एक साइड में, किसी भी एक साइड में सुलाना होता है, और उसको आजो बाजो गिरने के बाद कुछ injury ना हो, या कुछ मारना लगे, इस चीजों का सिप ध पेशन पूरी तरह से होश में नहीं आता है, तब तक patient को कुछ देना नहीं होता है, मुह से खाने के लिए या पानी भी पिलाना नहीं होता है, जब patient पूरी तरह से होश में आ जाए, तब फिर उसको उठा के बिठाना होता है, या सर की नीचे तक्या रखना होता है, और ब तो आपका डाइगनोसिस बराबर होना बहुत ज़रूरी है अगर आपका डाइगनोसिस ही बराबर नहीं है तो वो पेशेंट्स के जटके कंट्रॉल होना मुश्किल हो सकता है एक बार सारी चीजे अगर करेक्ट है फिर भी जटके नहीं हा रहे हैं और एपलिप्सी सर्जरी हम पेशन्ट को कर सकते हैं तो मैंने जैसे बताया है कि लगभग 60-70 टका पेशन्ट में एपलिप्सी सर्जरी का फायदा होता है और 40-50 टका पेशन्ट ये पर्मनेंटली क्योर हो सकते हैं ये एपलिप्सी की बीमारी से एपलिप्सी सर्जरी त्वारा लेकिन अभी कुछ पेशन्ट मेरे पास आते हैं इनका अपसमार फिट्स मेर fibre ऑगी पूरा कंट्रूल है एक दम पूरा कुछ भी नहीं है दस साल होगे कुछ नहीं है लेकिन गोली लेना जरूरी है गोली लेते हैं अब सवाल ये पूछते हैं कि अगर मेरा ओपरेशन कर देंगे तो मेरी गोली बंद हो जाएगी क्या ये ऐसा नहीं है देखो, एपलिप्सी का सरजरी एपलिप्सी सरजरी जो करते हैं हम उसी पेशेंट के लिए करते हैं जिनका मिर्गी जिनका जो मिर्गी के अटाक है जिनके फिट्स है दवाईयों के बाउजुत कंट्रोल नहीं हो रहे हैं तो अगर कंट्रोल हो रहे हैं तो दवाईया ही प्राइमरी ट्रिट्मेंट है अगर कंट्रोल नहीं हो रहे हैं तो दवाईया बंद करने के लिए एपिलिप्सी का सरजरी नहीं है, एपिलिप्सी का सरजरी बंद करने के लिए और 40-50% पेशेंट में यह क्योरेटिव हो सकता है माराटवड़ा में जैसे मुझे याद है पिछले 12 साल से मैं यहां पर प्राक्षिस कर रहा हूं माराटवड़ा में बारा साल में काफी एडवांस चीचे माराटवड़ा में आई है, इनिशेली हमने, I was the first person मने हमने हमारे होस्पिलिप्सी में पहली बार माराटवड़ा में एपिलिप्सी सरजरी चालू किया था, तो लगबग अभी 100 पेशेंट्स अपरेट हो चुके हैं और काफी पेशेंट की बारे हम जान कर देंगे, धन्यवाद।